तो friends third generation Creta launch हो चुकी है इंडिया में और काफ़ी बढ़िया लग रही है। फ्रंट डिज़ाइन तो कमाल कर दिया है। कुछ लोग इसे बड़ी वेन्यू कह रहे हैं, लेकिन मुझे पर्सनली काफ़ी पसंद आ रही है। तो इसमें मिलता क्या है, पहले इसके बारे में बात कर लेते हैं। इसमें आपको तीन इंजन ऑप्शन मिलते हैं 1.5 litre turbo petrol engine 1.5 litre diesel engine और 1.5 लीटर नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन। इसके साथ ही एडास लेवल टू इंट्रोड्यूस कर दिया गया है। प्राइस इसका बहुत अट्रैक्टिव रखा गया है, ग्यारह लाख रुपए से प्राइस स्टार्ट हो जाता है और बीस लाख रुपए तक चला जाता है। तो अब बात करते हैं न्यू क्रेटा में मिलने वाले कलर ऑप्शंस के बारे में। तो new Hyundai Creta 2024 में आपको टोटल छः कलर ऑप्शन मिलते हैं, जिसमें से पांच मोनोटोन है और एक डुअल टोन है। सबसे पहला कलर है एबिस ब्लैक, क्योंकि ब्लैक कलर की बहुत ज़्यादा डिमांड चल रही है। जो आप एडवर्टाइजमेंट में देख रहे हैं वो सेम यही कलर है, ब्लैक कलर, और लोगों का पसंदीदा कलर बन चुका है क्रेटा में और नई क्रेटा में काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब हम बात करते हैं इसकी लॉन्गेटिविटी कितनी है, मेंटेनेंस कितनी है, आपको ये लेना चाहिए या नहीं। दोस्तों अगर ब्लैक कलर की बात करें तो पहले वहम वगैरह लोग करते थे, लेकिन या आजकल लोग नहीं करते। तो ब्लैक कलर अगर आप लेना चाहते हैं तो जा सकते हैं। बस ये है कि ये कलर मेंटेनेंस बहुत ज़्यादा मांगता है, साफ़ सफाई बहुत ज़्यादा मांगता है। अगर आप अकेले साफ़ करते हैं गाड़ी, अकेले ही चलाते हैं, तो आपके लिए बड़ी गाड़ी साफ़ करना मुश्किल हो जाएगा। स्क्रैचेस वगैरह बहुत ज़्यादा दिखाई देते हैं। बाकी देखने में तो ये बहुत अच्छी लगती है गाड़ी जब साफ़ वगैरह होती है, लेकिन एक ही दिन में आपको पता चल जाएगा कि यार एक ही दिन में कितनी गंदी हो गई है। रीसेल, ब्लैक कलर की रीसेल थोड़ी सी कम है, लेकिन ऐसी गाड़ियों में, बड़ी गाड़ियों में रीसेल का कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आप ये कलर के स्क्रैचेस वगैरह बाहर से ठीक करवाना चाहते हैं तो ठीक हो जाएंगे, क्योंकि ब्लैक कलर नॉर्मली मिल जाता है। अगला कलर है रेंजर खाकी। रेंजर खाकी कलर आपको एक्स्टर में भी मिल रहा है, नियोस में भी मिल रहा है, अब क्रेटा में भी लॉन्च कर दिया गया है। ये एक नया कलर है। अगर इसकी जगह dark bottle green colour launch करते तो वो मुझे ज़्यादा पसंद आता, लेकिन चलिए ये कलर भी आजकल चल रहा है। कुछ लोग एक्स्टर में बाय कर रहे हैं, लेकिन क्रेटा में मुझे लगता है कि शायद ही लोग रिस्क लेंगे ऐसा कलर लेने में, क्योंकि ये एक नया कलर है। टाइम के साथ पता नहीं कैसा बिहेव करेगा, यानी कि डल होगा या नहीं। बाकी बाहर से ये ठीक करवा नहीं पाएंगे, क्योंकि बाहर से आपको ऐसे अट्रैक्टिव कलर नहीं मिलते ईजिली। बाहर से आप स्क्रैचेस वगैरह ठीक नहीं करवा पाएंगे। बाकी धूल मिट्टी का ज़्यादा पता नहीं चलेगा, मेंटेनेंस वगैरह की भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी इस कलर के लिए, और रीसेल भी ठीक ठाक सी मिलेगी इस कलर की। अगला कलर है फेरी रेड। दोस्तों रेड कलर नॉर्मली बिक रहा है क्रेटा में, लेकिन आपने बहुत कम देखा होगा रोड पे। साउथ इंडिया साइड के आएंगे तो वहाँ आपको काफ़ी ज़्यादा रेड कलर देखने को मिलेगा। तो इतनी बड़ी गाड़ी में रेड कलर थोड़ा अजीब सा लगता है। फिर भी अगर आपकी पर्सनल चॉइस है रेड कलर लेना तो, तो आप रेड कलर की तरफ जा सकते हैं। बाकी देखने में ठीक ठाक सा लग रहा है। मेंटेनेंस ये आपसे ज़्यादा मांगेगा, स्क्रैचेस वगैरह बहुत ज़्यादा दिखाई देंगे और साफ़ सफाई भी बहुत ज़्यादा मांगता है। और रेड कलर की रीसेल बहुत कम मिलती है क्योंकि रेड कलर लोग ज़्यादा पसंद नहीं करते। अगला कलर है टाइटन ग्रे। अगर आप ब्लैक प्योर नहीं लेना चाहते तो टाइटन ग्रे की तरफ जा सकते हैं। ये थोड़ा डार्क ग्रे कलर है और डार्क में देखेंगे तो आपको ब्लैक की ही टोन देगा। बाकी रीसेल इसकी ठीक है और स्क्रैचेस वगैरह ज़्यादा दिखाई नहीं देते और साफ़ सफाई भी अच्छी हो जाती है और रीसेल भी इस कलर की काफ़ी अच्छी मिल रही है। अगर स्क्रैचेस वगैरह आप कहेंगे कि मैं बाहर से ठीक करवा लूँ तो इस कलर के शायद ही ठीक करवा पाएँ, क्योंकि ये कलर भी बहुत मुश्किल से मिलता है। टाइटन ग्रे कलर इसे कहते हैं, कुछ लोग डेटोना ग्रे कह रहे हैं और कुछ कंपनियों में ये अलग कलर मिल रहा है। बाकी बड़ी गाड़ी में ग्रे कलर काफ़ी अच्छा लगता है। अगला कलर है एटलस वाइट, यानी कि वाइट कलर, जो कि प्रीमियम कलर है और काफ़ी ज़्यादा बिकता है क्रेटा में, और इस क्रेटा में भी ज़्यादा यही कलर बिकने वाला है। इसकी वजह बहुत सिंपल सी है, एक है इसकी बड़ी सी जो ग्रिल है जो ब्लैक कलर में है, उसकी वजह से कलर काफ़ी अच्छा लग रहा है। जितने ज़्यादा ब्लैक एलिमेंट होंगे गाड़ी में उतना ही वाइट कलर अच्छा लगेगा। तो वाइट कलर तो एवर ग्रीन कलर है, बाकी साफ़ सफाई भी अच्छी हो जाती है, सालों साल एक जैसा रहता है, नई गाड़ी रहती है और स्क्रैचेस वगैरह भी ईजिली आप चेक करवा सकते हैं, ठीक करवा सकते हैं। और लास्ट कलर जो है वो है डुअल टोन। डुअल टोन वैसे तो पहले दो तीन आते थे, लेकिन अब एक ही लॉन्च किया गया है, वो है एटलस वाइट के साथ ब्लैक रूफ, और इसके साथ जो सी पिलर में सिल्वर कलर आता था उसे भी ब्लैक कर दिया गया है। इसी वजह से डुअल टोन में तो और ज़्यादा अच्छी लग रही है। डुअल टोन अगर आप लेना चाहते हैं तो डुअल टोन की तरफ भी जा सकते हैं। सिंपल वाइट से मुझे डुअल टोन ज़्यादा पसंद आया है, हो सकता है आपको भी पसंद आए। तो S U V dual tone में काफ़ी अच्छी लगती है, रीसेल भी अच्छी खासी मिल जाती है और साफ़ सफाई का भी कोई ज़्यादा झंझट नहीं रहता। तो दोस्तों ये छः कलर हैं न्यू Hyundai Creta 2024 में। आपको कौन सा कलर पसंद आया है कमेंट करके ज़रूर लिखें। बाकी Hyundai Creta 2024 के एक्सटीरियर परफॉर्मेंस, सेफ्टी वाइज ये सारी डिटेल में वीडियो भी लेके आ रहा हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं नई वीडियो में। Thank you, thank you so much.